नमस्कार, दैनिक जाग्रति यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो का हमारा विषय है फल व फली भेदक कीट यानी हेलिकोवरपा आर्मीजेरा का एकीकृत नाशीजीव प्रबंधन कैसे करें। किसान भाइयों, ये बहुत ही खतरनाक कीट है। बहुत सी फसलों और सब्जियों में बहुत किसान भाइयों को नुकसान पहुंचाता है। तो आज हम इसके बारे में जानेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप सभी से अनुरोध करना चाहूँगा कि आप हमारा YouTube channel subscribe कर लीजिए और बाद में दिखाई देने वाले घंटी के आइकॉन को आप दबाना मत भूलिए। इससे आपको समय समय पर कृषि से जुड़े महत्वपूर्ण वीडियो उपलब्ध होते रहेंगे। और यदि हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे, उपलब्ध जानकारी अच्छी लगे तो हमारा वीडियो लाइक और शेयर जरूर कीजिए, ताकि अधिक से अधिक किसानों तक यह वीडियो पहुंचे और वो अपनी समस्याओं का निदान कर सके। तो आइए बात करते हैं फल व फली भेदक कीट हेलिकोवरपा आर्मीजेरा। किसान भाइयों, फल व फली भेदक हेलिकोवरपा आर्मीजेरा एक बहुत ही हानिकारक कीट है जो कि हर फसल पर आक्रमण कर उन्हें नुकसान पहुंचाता है। फल व फली छेदक कीट का प्रकोप मुख्य रूप से चना, मटर, फ्रासबीन, भिंडी, टमाटर व गोभी में अधिक देखा गया है। किसान भाइयों के लिए यह आवश्यक है कि वे इस कीट के बारे में पूर्ण जानकारी रखें ताकि आप उचित समय पर कीट की रोकथाम के लिए उचित कदम उठा सकें। इसकी पहचान किसान भाइयों इस प्रकार है। फल व फली छेदक कीट का पतंगा पीले भूरे रंग का और अगले पंख के ऊपरी सतह पर अनियमित काले रंग के धब्बे एवं पंख के किनारों पर धूसर रंग की धारियां होती हैं। इस कीट की पूर्णतः विकसित सुंडी 35 से 40 मिलीमीटर लंबी और हरे रंग की एवं दोनों तरफ सफेद रंग की एक एक पट्टी और शरीर पर हल्के बाल पाए जाते हैं। इसका जीवन चक्र किसान भाइयों इस प्रकार है। फल व फली छेदक कीट की मादा पतंगा पौधे के नाजुक हिस्सों, पत्तियों और फूल पर एक एक करके चमकीले मलाई के रंग के 700 से 1000 तक अंडे देती हैं। ये अंडे 4 से 5 दिन में फूटते हैं, जिससे सूंडियां निकलती हैं। सूंडियां लगभग 20 दिन में पूर्णतः विकसित होती हैं। उसके बाद लगभग 10 से 12 दिन तक कीट कोश यानी प्यूपा के रूप में जमीन के नीचे या अन्य घास की पत्तियों पर पड़ी रहने के बाद पतंगा व वयस्क बनकर बाहर निकलती हैं। ये तो इसका जीवन चक्र था। अब ये कितनी क्षति और नुकसान पहुंचाता है फसल को, वो इस प्रकार है। फल व फली छेदक कीट की केवल सूंडियां ही नुकसान पहुंचाती हैं। कीट का प्रकोप फसल के प्रारंभिक अवस्था से शुरू हो जाता है। पहले पौधे के नरम भागों और बाद में फल एवं सब्जी बनने पर उन्हें तुरंत खाती हैं।
सुंडियां अपना सिर फल या फली के अंदर घुसा देती हैं, जबकि शरीर का शेष भाग फली के बाहर बना रहता है। अब किसान भाई इसका प्रबंधन कैसे करें, तो आप इसका प्रबंधन इस प्रकार से कर सकते हैं। फल व फली छेदक कीट के प्रबंधन यानी कीट की आर्थिक हानि स्तर तक न पहुंचने, इसके लिए आवश्यक है कि फसल की शुरुआती अवस्था से लेकर फसल पकने के समय तक किसान कम से कम सप्ताह में एक बार अपने खेत को अवश्य जाकर कीट प्रकोप के स्तर को देखें, जिससे उचित समय पर कीट प्रबंधन की विभिन्न विधियों को अपनाया जा सके, जो इस प्रकार हैं। फल व फली छेदक या भेदक के प्रबंधन यानी रोकथाम की विधियां इस प्रकार हैं। व्यवहारिक क्रियाएं। नंबर 1, गर्मी में गहरी जुताई करें ताकि खेत में उपस्थित प्यूपा या तो धूप में मर जाएंगे या फिर उन्हें पक्षी खाकर नष्ट कर देंगे। नंबर 2, फल व फली छेदक कीट प्रतिरोधी और कीट सहनशील किस्में उगाएं। नंबर 3, फल व फली छेदक से प्रभावित खेत में 3 से 4 वर्षीय फसल चक्कर अपनाएं। नंबर 4, फल व फली छेदक रोकथाम के लिए एक ही और उचित समय पर विस्तृत क्षेत्र में फसल आप उगाएं। नंबर 5 है, मुख्य फसल के साथ साथ किनारों और 10 से 15 पंक्तियों के बाद कीट को आकर्षित करने वाली फसलें जैसे गेंदा, सरसों लगाएं। नंबर 6, फल व फली छेदक के नियंत्रण के लिए सिंचाई एवं खाद का उचित प्रबंध करें, यानी संतुलित मात्रा में आप अपनी फसल में खाद और सिंचाई का प्रबंध करें जिससे कि उसकी रोकथाम हो सके। अब बात आती है यांत्रिक क्रियाओं द्वारा आप कैसे उसका प्रबंधन कर सकते हैं। नंबर 1, फल व फली छेदक कीट का प्रकोप बढ़ने पर उनके अंडे एवं सुंडियों को इकट्ठा करके नष्ट कर दें किसान भाई, इससे इसकी रोकथाम में बहुत सहायता मिलेगी। नंबर 2, फेरोमोन ट्रैप का प्रयोग करें जिससे समय पर कीट के आवागमन का पता चल जाता है तथा साथ ही नर पतंगों के पकड़े जाने से कीट की अगली पीढ़ी रुक जाती है। इस यंत्र से एक छोटी रबर की कृत्रिम रूप से ऐसी गंध लगा दी जाती है जैसे गंध मादा कीट नर कीट को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए छोड़ती है। नर कीट यह सोचकर इसके पास आता है कि यहाँ मादा बैठी है, लेकिन वह नीचे लगे पॉलीथीन में फंसकर रह जाता है। नंबर 3, फसल पर नुकसान कर रही सुंडियों को पकड़कर किसी बोतल या जार में बंद कर दें। ये सुंडियां एक दूसरे को खाकर मर जाती हैं। उसके बाद किसान भाई जैविक क्रियाओं द्वारा भी इसका नियंत्रण कर सकते हैं। वो किस प्रकार है? फसल को नुकसान करने वाले फल व फली छेदक को मारने वाले विभिन्न प्रकार के मित्र कीट प्राकृतिक रूप से फसलों में पाए जाते हैं, जो कि काफी हद तक फसल की सुरक्षा में सक्षम है। लेकिन पिछले काफी समय से फसल सुरक्षा के लिए रसायनों के अंधाधुंध प्रयोग से मित्र कीटों की संख्या कम हो गई है, जिन्हें प्रयोगशाला में बढ़ाकर यदि खेतों में छोड़ा जाए तो यह मित्र कीट शत्रु कीट की विभिन्न अवस्थाओं को नष्ट कर देते हैं। वो किस प्रकार करते हैं? वो इस प्रकार करते हैं। नंबर 1, एंड परजीवी ट्राइकोग्रामा की विभिन्न प्रजातियां हैं। नंबर 2, एंड सुंडी परजीवी कोलेनेंस बेलेकोवर्नी की भी अनेक हैं। नंबर 3, सुंडी परजीवी ब्रोकन आदि। और नंबर 4, कीट कोश या प्यूपा परजीवी टेट्रास्टिक्स। और नंबर 5 है परभक्षी मकड़ी, ड्रैगन फ्लाई और डेमसेल फ्लाई और क्राइसोपा आदि हैं। ये मित्र कीट हैं जिनको परजीवी बोलते हैं। आप इनको अपने खेत में छोड़ सकते हैं, तो उससे भी इस कीट की रोकथाम में काफी आपको सहायता मिलेगी। नंबर 6 है NPV यानी नाभिकीय बहुभुजीय वायरस की 500 से 700 सुंडियों के बराबर घोल में 1% गुड़ या चीनी मिलाकर प्रति हेक्टेयर की दर से शाम के समय छिड़काव करें। या BT पुस्ताकी का 1.5 से 2 मिलीलीटर प्रति लीटर पानी का घोल बनाकर भी आप छिड़काव कर सकते हैं। नंबर 7, फल व फली भेदक के लिए नीम आधारित दवाइयों का इस्तेमाल करें। ये दवाइयां किसान भाई अपने घर पर भी बना सकते हैं। इसके लिए हमने पहले एक वीडियो भी बनाया है और लिखा हुआ भी है Website पे, तो आप आके पढ़ भी सकते हैं और वीडियो भी सुन सकते हैं कि वो कैसे काम करते हैं और आप कैसे उसको बना सकते हैं। उसके बाद बात आती है किसान भाइयों रासायनिक क्रियाएं, जो सबसे अंतिम उपाय है। अगर उपरोक्त उपाय सभी विफल हो जाएं तो फिर आप इसका प्रयोग कर सकते हैं रासायनिक दवाओं का। फल व फली भेदक या फिर छेदक हेतु रासायनिकों का प्रयोग अंतिम उपाय के रूप में करें। यदि ऊपर बताए गए सभी तरीकों के बाद भी कीट प्रकोप आर्थिक हानि स्तर से ऊपर रहे, ऐसी स्थिति आने पर उन रासायनिकों का प्रयोग करें जो कि मित्र कीटों के लिए सुरक्षित हों, यानी जिनका वातावरण के साथ साथ मित्र कीटों पर भी बुरा प्रभाव न पड़े, आप उन्हीं रासायनिकों का प्रयोग करें। तो ये तो थी फली छेदक फल छेदक कीट की रोकथाम की जानकारी। आप इस प्रकार से इस कीट की रोकथाम कर सकते हैं। और यदि वीडियो में उपलब्ध जानकारी से आप संतुष्ट हैं तो हमारा वीडियो लाइक और शेयर जरूर कीजिए, ताकि अधिक से अधिक किसान भाई इसके बारे में जान सकें। और यदि आपने हमारा YouTube channel subscribe नहीं किया है तो इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बाद में दिखाई देने वाले घंटे के आइकॉन को आप दबाना मत भूलिए। और यदि आपको वीडियो में कोई समस्या आती है तो हम लेख का URL या फिर लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहां से क्लिक करके आप Website पे आके भी इसको पढ़ सकते हैं।
तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम एक बार फिर आपके सामने नई जानकारी के साथ उपस्थित होंगे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।